चलिए तो दोस्तों स्वागत है आप सब सभी का wifistudy चैनल पर। wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार जल्दी से बताइएगा आवाज आ रही है आप सभी को? आ, आवाज कट तो नहीं हो रही? जल्दी से कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा ऑडिबल प्रॉपरली, है ना। देखिए आज जो सेशन हो रहा है, आज और कल शाम तक जो भी कंटेंट आपको मिलेगा, वैसे आपकी ना दो क्लासेस हैं, मतलब ये समझ लीजिए इसके बाद हम एक अनअकैडमी का मैराथन करने वाले हैं, वो बेहद ज़रूरी है उन बच्चों के लिए जिसने अभी तक कुछ नहीं किया, और उनके लिए तो और बेनिफिशियल होगा जिन्होंने बहुत कुछ करा है, जिनको फर्निश करने की जरूरत है एक बारी को सब कुछ, है ना। तो आप इसके बाद अनअकैडमी के मैराथन में जरूर जुड़िएगा, फ्री क्लास होगी। इसके बाद मैं टेलीग्राम पे लिंक भेजूंगा, ठीक है। कितने बजे होगी? आठ बजे क्लास, ठीक है। टाइम ध्यान रखना, आठ बजे जरूरी है। आ, पहले बताओ आवाज आ रही है ना सभी को? यार आवाज आ रही है ना सभी को? जल्दी से दे। गुड इवनिंग। हाँ बिल्कुल, देखो अभी पिछला जो हो गया उसे छोड़ो कि पहले क्लास कब हुई कब नहीं हुई, हम अभी से करेंगे और इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करेंगे सो डेट कि हमें क्लास मिल पाए। और मैं कोड भी बता देता हूं, अभी LIVEAMAN कोड है जो आपका फ्री होगी क्लास, उसमें कोई पेड कंटेंट नहीं होगा, उसमें फ्री क्लास होगी, पूरा मैराथन रखा है, आ, दो घंटे का मैराथन चलेगा, मजा आ जाएगा, बस इतना समझ लो, दो घंटे में बहुत कुछ सीखोगे। इसके बाद होगी आठ बजे क्लास होगी, टाइमिंग बता रहा हूं एट पी एम, मेरे टेलीग्राम पे अवेलेबल रहेगी, इस कोड से फ्री हो जाएगी क्लास। दूसरा, कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर आप आ, कभी भी अपने कोर्सेज का नहीं बताते, मैंने शायद आ, मेरे ख्याल से दस पंद्रह दिन हो गए नहीं बताया होगा, अभी बता रहा हूं। ये मेरे को अभी पता चला है कि यार इसका कल लास्ट डे है, तो तेईस परसेंट डिस्काउंट है, कल इसका लास्ट डे है, कोड है वही सेम LIVEAMAN, और बहुत अच्छा ऑफर है, ठीक है, यूटिलाइज करना, लास्ट डे है इसका। LIVEAMAN से सारे टीचर्स अवेलेबल होंगे, जितने भी टीचर्स हैं सभी टीचर्स अवेलेबल होंगे। जैसे आप जुड़ते हैं तो आपको जितने बैचेस होते हैं, इसमें अब ऐसा नहीं होगा कि एक टीचर पढ़ाएगा दो टीचर पढ़ाएगा, आप जिस टीचर से पढ़ना चाहते हैं आप एक बार मेरा कोड लगा लेना, ठीक है, आपको वो टीचर अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से रखा है, सिंगल एक बैच नहीं रखा, पूरा रखा है कोड को यूज करके, एसएससी में LIVEAMAN कोड यूज करके टेन की जगह ट्वेंटी थ्री परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, यूटिलाइज करना इसे। बाकी आपके जो फीचर्स हैं, ठीक है, सारे फीचर्स अवेलेबल हैं, आस्क डाउट का फीचर, कंप्लीट का, एसएससी के नोट्स का, ठीक है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा हाई है, ठीक है, कारण क्या है, आसान सब पढ़ लिया, डिफिकल्टी लेवल हाई से थोड़ा सा ऊपर ही रखा है, मतलब समझ जाओ, घबरा मत जाना बस, है ना। और इसके बाद अनअकैडमी क्लास में आना, दो तीन घंटे लगेंगे तब जाके ये क्वेश्चन सॉल्व होंगे, थोड़े मुश्किल है क्वेश्चन।
ये क्वेश्चन से नहीं स्टार्ट करेंगे, इस क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। चीजें हमेशा शुरू करते हैं आसान चीजों से, चाहे कितना ही मुश्किल पढ़ना हो भाई, ठीक है। बताइए, मैं ये वाला क्वेश्चन कराऊंगा जो अभी मैंने छोड़ा है। पहले ये बताइए, मैमल कौन सा है जो उड़ सकता है? शुरुआत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, बुरी नहीं होनी चाहिए शुरुआत। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सबसे आसान क्वेश्चन पूछा है, सबसे आसान क्वेश्चन की शुरुआत अच्छी हो। चलिए आंसर, पेपर में भी हमेशा ना जब अटेम्प्ट करने जाओ पेपर असली, तो सबसे पहले सबसे नलायक क्वेश्चन जो होगा ना उसको ढूंढो और शुभ आरंभ करो, सो that कि फिर और चीजें अच्छी हों, है ना। पहले ही मुश्किल क्वेश्चन मत पकड़ लेना। आंसर है चमगादड़। अब आते हैं मुश्किल क्वेश्चन पे जो पीछे छोड़ के आए। देखिए कह रहा है इकोनॉमिक्स में यूटिलिटी और यूजफुलनेस वर्ड जो है इन दोनों का सेम मीनिंग है या डिफरेंट मीनिंग है, बताइएगा। दोनों यूटिलिटी और यूजफुलनेस दोनों सेम मीनिंग है इनका या फिर डिफरेंट है? ये थोड़ा सा इंग्लिश भी होगी इसमें, बताइए डिफरेंट है या सेम है, जल्दी से बताइए, कमेंट करिएगा, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। हेलो डियर, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? देखो ध्यान रखना, ये दोनों टर्म जो है ना, दोनों एक डिफरेंट टर्म है, यूटिलिटी और यूजफुलनेस, ठीक है। यूटिलिटी और यूजफुलनेस दोनों ना एक डिफरेंट टर्म है। हमें एक फोन चाहिए अपने काम के लिए, ठीक है, वो हमारा क्या है, ठीक है, यूटिलिटी है, कॉल करनी है, ठीक है, हेलो हाय, ये सब हमारी यूटिलिटी है। हमें उस फोन में बहुत कुछ चाहिए करने के लिए, ये भी हो, वो भी हो, वो भी हो जाए, ये भी हो जाए, सब कुछ हो जाए, ये यूजफुलनेस, दोनों में फर्क है, ठीक है, है ना। कहते हैं कभी कभी लोग कहते हैं कि भैया फोन किस लिए होता है, बात करने के लिए तो होता है, वो यूटिलिटी पे फोकस करते हैं। दूसरे कहते हैं फोन तो हर चीज के लिए होता है, वो यूजफुलनेस पे फोकस करते हैं। दोनों में फर्क है, ठीक है। मैं पहले ही कह रहा था क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल होगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। आप कह रहे हैं टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप में हम कैसे फर्क बता सकते हैं, जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप में, अब आपके सामने टेलीस्कोप रख दिया मैंने, एक, एक माइक्रोस्कोप रख दिया मैंने, कहा बताओ जी कौन से हैं टेलीस्कोप महाशय, कौन से हैं माइक्रोस्कोप महाशय, कैसे पता लगेगा, जल्दी से बताइएगा। ज्यादा मुश्किल नहीं है क्वेश्चन, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। किससे पता चलेगा? देखो टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप के किसमें फर्क होगा, लेंस में फर्क होगा, ठीक है। बड़ी सिंपल सी बात है, टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप के लेंस में फर्क होगा। कुछ कुछ कह रहे हैं कि सर लेंथ और साइज ऑफ लेंस में फर्क होगा। बेटा ध्यान रखना, लेंथ का कुछ लेना देना नहीं है लेंस में। लेंस इतना बड़ा लेंस हो तो क्या ज्यादा दिखाई देगा, है? फिर तो चश्मे की जगह हम वो बड़े वाले कैम वो लगा लेंगे ना, है ना, आगे तक ज्यादा बड़ा दिखाई देगा। लेंथ का कुछ नहीं होता लेंस की जब बात करते हैं, साइज का होता है हमेशा, ठीक है, ध्यान रखना। इस वजह से डी ऑप्शन गलत हो गया, बताइएगा। देखो क्वेश्चन थोड़ा सा हाई लेवल है, धीरे धीरे पढ़ेंगे ज्यादा बढ़िया रहेगा। आना जो Unacademy में कंटेंट कराने वाला हूं ना, वो कंटेंट भी कुछ इस तरीके का ही होगा जो आपने बिल्कुल नहीं देखा और पेपर में आप देख सकते हो, ठीक है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, सन की जो सबसे बाहरी परत है उसे हम क्या कहते हैं? जैसे सन है, ठीक है, और सन के आउटसाइड ना तीन लेयर होती है, एक्चुअली तीन लेयर होती है। ये कह रहा है सबसे आखिर की जो परत है वो परत का नाम क्या है, जल्दी से बताइए। इस परत ने बड़ा दुखी किया है, पता है, इस परत ने बड़ा दुखी करा है लोगों को, बड़ा परेशान किया 2019, 2020, 2021। नाम ही ऐसा है, नाम में ही दहशत छुपी है, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का, ध्यान रखना, सन की जो सबसे बाहरी परत है उसे कहते हैं कोरोना। क्या कहते हैं? कोरोना सन की सबसे बाहरी परत है, ठीक है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए बेटा, सारे के सारे पार्टिसिपेट करो। सीखने वाले बच्चे जो है ना कुछ नया ही सीखेंगे, जिन्होंने सीखना नहीं है ना वो बस कहेंगे नेशनल पार्क करा दो सर हमें, हम उसी में खुश हैं, हमारे नेशनल पार्क हो जाने चाहिए। भाई पेपर में एक नेशनल पार्क आ जाएगा, सारे थोड़ी आ जाएंगे। हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी कहां जाएगी तुम्हारी ऐसे। राज्यसभा में प्रेसिडेंट कितने सदस्यों को नामित करता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चार क्षेत्र हैं, चार क्षेत्र में बारह बारह सदस्य जो है नामित किए जाते हैं, ठीक है। कितने सदस्य? बारह सदस्य। एक लोकसभा का दो साल दो सदस्य का हुआ करता था ना एंग्लो इंडियंस का, वो अब खत्म कर दिया गया है। क्वेश्चन उस पर भी वैसे आता है, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चार फील्ड का भी ध्यान रखना, याद रखिएगा। अभी हाल फिलहाल में एक गुलाम अली नाम के सदस्य, क्या नाम है, नाम याद रखना, मैं करंट अफेयर बता रहा हूं साथ के साथ। गुलाम अली नाम के सदस्य जो है राज्यसभा में नामित किए गए हैं। कौन से राज्य से है ये या कौन से यूटी से है आप बताएंगे, करंट अफेयर है, बताइएगा। लेटेस्ट इन गुलाम अली को जो है राज्यसभा में नामित किया गया है हमारे नए राष्ट्रपति के द्वारा, और ये कौन सी स्टेट से है, यूटी से है, जम्मू कश्मीर से है, ठीक है। करंट अफेयर है, शायद आपको मिल जाए, ठीक है, जम्मू कश्मीर से है, करंट अफेयर शायद आपको मिल जाए। एक और क्वेश्चन देखिए, पहला एंग्लो एंग्लो सिख वॉर जो है कौन सी ट्रिटी के साथ खत्म हुआ था, बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आज कोई जल्दी नहीं है क्योंकि क्वेश्चन जल्दी वाले हैं नहीं, ठीक है, क्वेश्चन जल्दी वाले हैं नहीं, बड़ी शांति से जो है ये क्वेश्चन करने हैं तब जाके सोल्व हो पाएंगे। पहला एंग्लो सिख वॉर जो है कौन सी ट्रिटी से एंड हुआ था, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो अब क्या करते हैं बच्चे इस क्वेश्चन में, पहली बात तो भाई जो इलाहाबाद पहुंचा हुआ है एंग्लो सिख वॉर खत्म करने के लिए, सोच के देखो अकबर थोड़ी लड़ रहा था, इलाहाबाद लगा के आ रहे हो, ठीक है। और कुछ बच्चे अमृतसर लगा रहे हैं, तंजौर लगा रहे हैं, इलाहाबाद लगा रहे हैं। लाहौर ट्रिटी इतनी ज्यादा फेमस है फिर भी नहीं आंसर लगाओगे, सी आंसर लगा रहे हो सारे। Treaty of Amritsar, first Anglo Sikh war end हुई थी ट्रिटी ऑफ लाहौर से। क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन इतना मुश्किल नहीं था कि सारे के सारे ही अमृतसर लगा के आ रहे हैं। क्या अमृतसर आंसर होगा? ट्रिटी ऑफ लाहौर इतनी फेमस आपके सामने रही। भाई देखो, समझो इस चीज को, चीजें ना आप ऐसे ही फालतू की चीजें सीखते रहोगे। स्टैटिक जीके बहुत पढ़ लिया, अभी इस पे फोकस करो, ये क्वेश्चन गलत होंगे आपके बहुत सारे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन नहीं करना, ये क्वेश्चन आपके काम का नहीं है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट किसके बीच का डिस्टेंस है, शायद ये बता दोगे सभी के सभी। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? एस्ट्रोनॉमिकल जो यूनिट है वो किसके बीच का डिस्टेंस है, इसकी वैल्यू भी पूछी जाती है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आज Unacademy पे एक हाई लेवल पे चलेंगे। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर फ्री क्लासेस में ना सिर्फ कंटेंट ऐसे ही मतलब चल नहीं रही, बात बात नहीं बन रही, हमें वो लेवल नहीं मिल रहा जिस लेवल पे हमें पढ़ना था। आप आ जाओ Unacademy पे, दो घंटे पढ़ो, ठीक है, और फिर जानो फ्री कंटेंट भी कितना बेहतरीन मिलता है अगर पढ़ने वाला बच्चा मिले तो, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का आंसर है अर्थ और सन। अर्थ और सन है, वैल्यू आपसे पूछा जाए ध्यान रखना 150, 150 मिलियन किलोमीटर है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। इसके अलावा अच्छा मैं आपसे कहूं, एक है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एक है पारसेक, क्या है पारसेक, ठीक है, एक है लाइट ईयर। लाइट ईयर, इन सभी में से सबसे बड़ी कौन सी यूनिट है बताइए? इन तीनों में से सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है जल्दी से बताइएगा। काहे पीडीएफ के लिए घबरा रहे हो, पहले जरूरी है पढ़ना, पढ़ो, ठीक है। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। लाइट ईयर, पारसेक और एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में से सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है इन तीनों में से? अगर तीन आपको कंपैरिजन में दे दे, कह दे भाई इसमें से एक बताओ सबसे बड़ा, तो क्या बताओगे? डाउट में आ गए light year, parsec, light year, parsec, astronomical unit. ध्यान रखना ये बड़ा सिंपल सा है, पारसेक सबसे बड़ी यूनिट है। क्या है ये? पारसेक सबसे बड़ी यूनिट है इनमें से। दूसरे नंबर पे आता है लाइट ईयर, दूसरे नंबर पे आता है लाइट ईयर। इन तीनों में से सबसे छोटी यूनिट है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है, ये सबसे छोटी यूनिट है। तीनों पे सवाल आपको मिलेगा, ठीक है, क्लियर होना चाहिए आपको फंडा। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या। कोई कहेगा सर ये क्वेश्चन गलत है, ये नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा यार? पहले लोकसभा में जो दो नामित किए जाते थे वो तो पूछ ही सकता है। पहले जो नामित किए जाते थे, ठीक है, वो तो पूछ ही सकता है आपसे, अभी नहीं पूछ रहा तो दो सदस्य एंग्लो इंडियंस जो हैं उन्हें नामित किया जाता था राष्ट्रपति के द्वारा। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। इस प्रावधान को अब किया गया है समाप्त, लेकिन पहले तो था। क्वेश्चन आपको आना चाहिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखें, लंबा क्वेश्चन है, बस एक कहानी है, और वो भी कहानी किसकी? पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की। अगर आपको, आपने बहुत बार सुना हो, एक मूवी भी आई थी जोली एलएलबी, उसमें पीआईएल दिखा रखा है। बड़ा बेसिक क्वेश्चन है यार, पीआईएल तो सभी को पता होना चाहिए कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन क्या है, ठीक है। What is public interest litigation, जल्दी से बताइएगा, what is public interest litigation, answer क्या है बताइए। बड़ा सरल सवाल है मेरे हिसाब से तो। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन क्या है? <laughs> यहां ज्यादा समझदारी दिखाओगे तो दुर्घटनाग्रस्त हो जाओगे, ठीक है। और जो बच्चे देखो, जैसे इसमें पहली स्टेटमेंट लिखी है कि भैया it only deals with the right of poor, सही है कि नहीं? क्या ये जितने भी पुअर्स हैं उनके राइट के बारे में है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, है ना। It recognise the ordinary market place for legal services. अगर किसी व्यक्ति को कानून अधिकार नहीं देता, मतलब वो वकील नहीं कर पा रहा, तो पीआईएल के थ्रू जो है उसको न्याय मिलेगा, है ना। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ये भी सही है, गरीबों के लिए लाया गया और जरूरी भी है, है ना। बोथ ऑफ देम लिखा हुआ है स्टेटमेंट, क्या ये दोनों सही है? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? दोनों सही है। पहली बात तो यार पीआईएल गरीबों के लिए है, जो अपनी गुहार जज तक नहीं लेके जा सकते उनकी जगह जो है कोई और बंदा लेके जा रहा है, ठीक है, है ना, कोई और बंदा लेके जा रहा है, सही बात है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में? जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है। करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में है? देखो यार, पहले मैं सोच रहा था कि डिफिकल्ट क्वेश्चन कराऊंगा सिर्फ पांच तारीख तक, क्योंकि पहले क्वेश्चन मुझे लग रहा था जीडीएस जीडी का एग्जाम पांच से स्टार्ट हो जाएगा और सीएचएसएल के एग्जाम में भी बच्चे जो हैं उनको साथ के साथ मिल जाएगा। अब मैं कराऊंगा दस तारीख तक डिफिकल्ट क्वेश्चन, और इन्हीं डिफिकल्ट क्वेश्चन में आप गेम खेलोगे, आप आसान सवाल में गेम नहीं खेलोगे क्योंकि वो गेम खेलने वाले होते ही नहीं है, सब करते हैं। बारह तेरह नंबर सबके आने हैं जीएस में, बारह तेरह नंबर आएंगे सबके, अपने को लाने ज्यादा। करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पे, इन सब क्वेश्चन से आएंगे। आंसर इस क्वेश्चन का क्या है? अब सभी को, किसी को पता ही नहीं तो सबने तमिलनाडु लगा दिया, ठीक है, सबने तमिलनाडु लगा दिया, बहुत से बच्चों ने तमिलनाडु लगाया है। भाई ध्यान रखना, करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पे है? मध्य प्रदेश में, ठीक है, कहां पे है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में अभी तक आप कौन से सुनते आ रहे थे? आप सुनते आ रहे थे कान्हा, आप सुनते आ रहे थे सतपुरा, ठीक है, ये सब आपने सुना होगा, ये सब आपने सुना है, कान्हा है, सतपुरा है, ये सब आप सुन चुके हो मध्य प्रदेश में, है ना। अब ये भी सुनो, करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पे है, यहां पे है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का अब दस तारीख तक लूंगा भाई मैं, अब चलेगा। जैसे ये क्वेश्चन आसान क्वेश्चन है, राहत की सांस, यहां पर मून लाइक फेस कौन से प्लेनेट का है? ये बड़ा हॉटेस्ट भी है, ये बड़ा कूलेस्ट तो नहीं होगा अगर हॉटेस्ट है तो, ठीक है, ब्राइटेस्ट भी है, ठीक है, फेस लाइक मून भी है, ट्विन सिस्टर भी है, ठीक है, जस्ट लाइक अर्थ, ट्विन का सिस्टर है ना, मतलब अर्थ का सिस्टर, अर्थ की सिस्टर सॉरी। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है वीनस, ये पता होगा सभी को। मैंने वीनस की डायरेक्शन के ऊपर भी क्वेश्चन बताया था कि भैया ये किस डायरेक्शन में जाता है, ठीक है, वेस्ट से ईस्ट की जगह ईस्ट से वेस्ट में जाता है, ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइएगा। First Indian women to get the Olympic medal है, प्यारा क्वेश्चन, पहली भारतीय महिला जिनको ओलंपिक मेडल से सम्मानित किया गया था, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पहली भारतीय महिला जिनको ओलंपिक मेडल से सम्मानित किया गया था, आंसर क्या है? अब आंसर तुक्के लगाओगे तो सही है, लगाओ तुक्के, आपके तुक्के भी देख लेते हैं आज कितने हैं। वैसे आप तुक्के नहीं लगा रहे हो, ऑलमोस्ट सारे जेन्युइनली आंसर बता रहा है, ये मुझे दिखाई देगा। जो अंजू वो भी जोर लगा रहा है ना, वो लगा रहा है तुक्के। आंसर क्या ये भाई लेटेस्ट खिलाड़ी हैं और इंडिया में फर्स्ट जो ओलंपिक मेडल है वो बहुत पहले जीता गया है, है ना। कर्णम मल्लेश्वरी इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? कर्णम मल्लेश्वरी इस क्वेश्चन का आंसर है। अभी हाल फिलहाल में करंट अफेयर था कि भाई इंडियन ओलंपिक कमेटी के हेड कौन बने हैं। सवाल सुनो, इंडियन ओलंपिक कमेटी के हेड कौन बने हैं, इसमें से कौन है बताइएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। इंडियन ओलंपिक कमेटी के हेड कौन बने हैं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, और करंट अफेयर है तो आएगा जरूर। आंसर है इस क्वेश्चन का पीटी उषा। पीटी उषा जो है इंडियन ओलंपिक कमेटी के हेड बने हैं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, जल्दी मत करना, सीखोगे बहुत कुछ। बताइए तनिंथ्यारी नेशनल पार्क जो है कौन सी स्टेट में है, जल्दी से बताइए। मैंने कल आज दोपहर को भी कहा था कि शाम को सात बजे आओ तो दो तीन घंटे के लिए आना। ये पीडीएफ Unacademy पे फुल फ्लेज खत्म कराऊंगा। बहुत क्वेश्चन उठाया है, सारा क्वेश्चन ऐसा उठाया है जो आपने अभी तक नहीं पढ़ा और सीखना है आज Unacademy क्लास में। इधर तो हम सिर्फ एक घंटा पढ़ सकते हैं ना, Unacademy की क्लास में कोई बाउंडेज नहीं होगा, हमें दो घंटे पढ़ने को मिलेंगे फ्री क्लास में, फुल मजा आ जाएगा। इसके बाद क्लास रखी है आज, ठीक है, जैसे सुबह रखी थी करंट अफेयर की। आंसर है म्यांमार, देश का नाम पूछ रहा था। एट, अब एक बार ईमानदारी से बताना, जिस जिसका गलत है वो लिखिए गलत, जिस जिसका गलत है, जिसने गलत कर दिया, मतलब जिसने तुक्का मारा गलत कर दिया, जिसको नहीं आता था वो भी लिखिए गलत, एक बार लिखिए। मैं आपको क्लियर बताना चाहता हूं कितने बच्चे ऐसे हैं अगर पेपर में चले गए तो दिक्कत होगी इन क्वेश्चंस में। क्यों मैं ये क्वेश्चन करा रहा हूं, बहुत सारे बच्चे आप खुद देख लो चैट बॉक्स, कितने क्वेश्चन, कितने बच्चों ने क्वेश्चन को गलत किया है। ये बच्चे ही आपके साथ कंपटीशन में आने वाले हैं, ये भी गलत करेंगे। एडवांटेज क्या होगा कि आप सही कर दो तभी आप सिलेक्शन लोगे, है ना। आसान पूछता ना अभी इधर कोई एक क्वेश्चन आसान सा पूछता, सारे सही करते, खुशी की बात तब भी नहीं होती। आंसर म्यांमार है, ध्यान रखना, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। इसमें से कौन सा इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर क्या है इलेक्ट्रोलाइटिक। देखो आपने एक प्रोसेस सुनी होगी इलेक्ट्रोलिसिस, टेंथ क्लास एनसीईआरटी में मेटल नॉन मेटल चैप्टर में दे रखी है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, जिसमें आपने देखा होगा कि एक बीकर लेते हैं, एक तरफ एनोड लगाते हैं, एक तरफ कैथोड लगाते हैं, बिजली से कनेक्ट करते हैं और इसमें इधर नीचे एक इलेक्ट्रोलाइट डाला जाता है। ये ऐसा प्रोसेस आपने बचपन में सुना होगा, करा होगा, टेंथ क्लास में तो ये देखा ही होगा। अब यही प्रोसेस जो है इसमें कहता है कि भैया कॉपर सल्फेट CuSO4 एक इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर है, क्या ये सही है? CuSO4 एक इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर है, क्या ये सही है? है ना। शायद ये बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन होगा अगर आपने थोड़ा बहुत टेंथ क्लास की एनसीईआरटी देखी है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर CuSO4 है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताएगा। देखो ये भी क्वेश्चन सुनने थोड़ा सोच समझ के बताना। यहां पे क्वेश्चन में कह रहा है कि भाई स्पीकर की, लोकसभा के स्पीकर की सैलरी और अलाउंस कौन डिसाइड करता है? है मुश्किल क्वेश्चन, क्योंकि हमने तो लोकसभा का सिर्फ इतना सुना है कि भैया लोकसभा लोक, लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं वो डिसाइड करते हैं मनी बिल को, है ना। इस क्वेश्चन में डाउट क्या रहेगा, बच्चे इसमें डाउट में आ जाएंगे कि भाई पे कमीशन तो नहीं है। ऐसे ही क्वेश्चन बर्बाद करते हैं पूरे पेपर को कि यार ऐसे ही ऑप्शन बर्बाद करते हैं पूरे पेपर को, पे कमीशन तो नहीं है, प्रेसिडेंट तो नहीं डिसाइड करते, पार्लियामेंट तो नहीं आंसर होगा। ऐसे मन में दिमाग में चीजें आती हैं इस पेपर के समय में, ऐसे क्वेश्चन में सोच समझ के लगाना, आंसर है पार्लियामेंट। किसी को भी पैसा देना है, कितना पैसा देना है डिसाइड पार्लियामेंट करेगा, सीधा सटीक याद रखो। किसी का भी पैसा है, सरकारी बाबू का पैसा डिसाइड पार्लियामेंट ही करेगा, है ना। और कौन डिसाइड कर सकता है, है ना, कौन डिसाइड कर सकता है? कोई नहीं कर सकता, पार्लियामेंट ही तो डिसाइड कर सकता है, है ना। कि भैया इसको अभी क्या हुआ कि दिल्ली की लेजिस्लेटिव असेंबली में दिल्ली के जो एमएलए हैं उन्होंने अपनी सैलरी पता नहीं कितने गुना कर दी। कैसे डिसाइड हुई? लेजिस्लेटिव असेंबली ने डिसाइड करी है ना, है ना, सीएम ने थोड़ी डिसाइड कर दी एकदम से। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर ये।
देखो ये क्वेश्चन नहीं करना, ये इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन मैं स्किप करके चलूंगा, फालतू क्वेश्चन होते हैं। कह रहा बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? बेटा ध्यान रखना, इस लेवल की मैराथन पढ़नी हो तो आज रात को आठ बजे Unacademy पे पढ़ लेना इस लेवल की मैराथन, इस लेवल के जो क्वेश्चन है, ठीक है। फालतू के क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, आपका टाइम जो है उसको वेस्ट नहीं होने देंगे। इस लेवल के सारे क्वेश्चन आज हम खत्म करेंगे, एट पीएम से स्टार्ट होंगे आज। बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये पता होगा आपको, है ना? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? महाबोर और महाबोर और एक और ऑप्शन आपके सामने, जल्दी से बताइएगा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। थोड़ा सा ना डाउटफुल क्वेश्चन है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लिखा है, बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का। जल्दी से कमेंट करो सारे के सारे, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। मध्य प्रदेश लगाओगे या महाराष्ट्र लगाओगे? जल्दी से कमेंट करना, थोड़ा सा ये फंसने वाला क्वेश्चन है, मुझे पता है इस क्वेश्चन का, इसमें गलती होती है। जो मैंने आपको अबोर का बताया ना वो अलग है, और सभी का आंसर गलत है, सभी का आंसर गलत है। जो जो बच्चा महाराष्ट्र लगा रहा है उस हर बच्चे का आंसर गलत है, ठीक है। कारण क्या है? जल्दी मचा दी, आंसर मध्य प्रदेश, पेपर में गलत हो जाएगा ऐसे ही। मैंने बोला महाबोर जल्दी कर दी तुमने, <laughs> ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? मध्य प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। यहां पे क्वेश्चन किस किस का गलत हुआ सच बताना, जिस जिसका यहां पे क्वेश्चन गलत हुआ ना वो जल्दी करता है। जिस जिसका यहां पे एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स पे लिखना गलत किस किस का हुआ है। जिस जिसका यहां पे क्वेश्चन गलत हुआ है ना वो कर रहा है जल्दी, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का मध्य प्रदेश है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर मध्य प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। देख लो कितने जल्दी वाले बच्चे हैं हमारे क्लास में। जाना है कहीं, ट्रेन का टाइम हो रहा है या जहाज का है, या पास खत्म हो जाएगा आपका। चलिए आंसर क्या, घर पे बैठ के पढ़ रहे हो, जल्दी किस बात की है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन नहीं करना भाई, ये क्वेश्चन अलग ही लेवल का है, ठीक है। इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन आ गया, नहीं करना इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन, वो छोड़ के चले, इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन छोड़ के चले। क्लोरोफॉर्म किस लिए यूज होता है? बहुत बार आपने देखा होगा अगर आपका कोई बड़ा ऑपरेशन हो रहा है तो उसमें ना आपको कर देते हैं शांत थोड़ी देर के लिए कि आप जो है देख ना पाओ हो क्या रहा है, <laughs> ठीक है, क्योंकि अगर देख लोगे तो अच्छी तरीके से शांत हो जाओगे, है ना। तो उस केस में क्या यूज किया जाता है जल्दी से बताइए। क्लोरोफॉर्म टाइप यूज किया जाता है, ठीक है। वो आपको थोड़ा सा क्या कर देता है, एक एग्जैक्ट शब्द बोले तो आपको एक तरीके से मदहोश टाइप कर देता है, नहीं पता चलता, संवेदनहारी, ठीक है। तो ये क्या है, ठीक है, एनेस्थेटिक्स होता है, एनेस्थीसिया जिसे हम कहते हैं, ऑपरेशन के समय में यूज किया जाता है, उसके भी एक पर्टिकुलर एक्सपर्ट होते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एनेस्थेटिक इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? एनेस्थेटिक इस क्वेश्चन का आंसर है। क्लोरोफॉर्म जो है जो है एनेस्थेटिक होता है बेसिकली, है ना, एनेस्थेटिक के रूप में यूज किया जाता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। ये ना मैं आपको पहले एक बारी मैंने पहले बताया था, ऐसा बंदर जिसका नाम शेर जैसा है, ठीक है। अब बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ऐसा बंदर जिसका नाम शेर जैसा है ये कहां पे पाया जाता है? लोयन टेल मकाओ, ये एक बंदर है, ये एक बंदर है, कहां पे मिलता है बताना आंसर क्या है। देखो अब सारे के सारे अपने अपने तुक्के मत मारो। अगर मैं कहूं कि लोयन टेल मकाओ तो हमारे दिमाग में आता है साइलेंट वैली नेशनल पार्क, बस स्पेसिफिक तो यही है। एग्जैक्ट अगर बोला जाए कहां पे, तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क में ही होते हैं ये, और कहीं नहीं होते, साइलेंट वैली नेशनल पार्क में, ठीक है। साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहां पे है? केरला में। कहां पे? केरला में। कहने का मतलब है वेस्टर्न घाट, ठीक है। कहने का मतलब क्या है? वेस्टर्न घाट, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको मिल सकता है। सीधा सीधा याद रखो, या तो आपको साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहेगा, या तो आपको वेस्टर्न घाट कहेगा, ठीक है, या तो आपको नीलगिरी हिल्स कहेगा। दोनों तीनों में से कुछ भी कह सकता है। नीलगिरी हिल्स भी आपको ऑप्शन में दे सकता है, ये भी ऑप्शन सही होगा आपका, ठीक है, ये भी ऑप्शन आपका सही होगा। ये बंदर है एक, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? होम रूल लीग। अच्छा एक चीज ध्यान रखना, जिस भी बच्चे को 23% वाला डिस्काउंट चाहिए वो आप आज या कल में जरूर एक्सेस करना, परसों से 10% हो जाएगा और मेरे कोड से सब कुछ अवेलेबल होगा उसमें डिस्काउंट के साथ। टीचर सारे मिलने चाहिए, डिस्काउंट तो खैर मिलने ही मिलने, तो वो कोड LIVEAMAN से यूटिलाइज कर लेना, ठीक है, समय रहते। Home rule league movement started by Bal Gangadhar Tilak, दो बंदे थे। देखो ध्यान रखना है, जैसे बाल गंगाधर तिलक को जो एक उपाधि दी गई थी ना, है ना, वो किस समय दी गई थी, ठीक है, होम रूल लीग के समय में ही दी गई थी, होम रूल लीग के समय में ही, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करेगा। सेक्स रेशो, यहां पे समझना है इस चीज को कि क्वेश्चन में कह रहा है इन्फेंट सेक्स रेशो। कुछ बच्चे डाउट में आ जाते हैं, फर्क है सेक्स रेशो होने में और इन्फेंट सेक्स रेशो होने में। 2011 सेंसस का इन्फेंट सेक्स रेशो क्या है बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। फंसने वाला क्वेश्चन आता ही नहीं किसी को, तुक्के मत मारना। जिसको नहीं आता वो नो लिखो, कोई तुक्का नहीं मारना, जिसको नहीं आता वो नो लिखो, क्योंकि आप आंसर गलत करोगे ही करोगे। ऐसे क्वेश्चन नेगेटिव मार्किंग में ले जाते हैं आपको, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भैया इन्फेंट सेक्स रेशो जो है नौ उन्नीस है। क्या है? नौ उन्नीस जो है इन्फेंट सेक्स रेशो। ध्यान रखो, दोबारा कह रहा हूं, सेक्स रेशो और इन्फेंट सेक्स रेशो में फर्क है, ठीक है। इन्फेंट सेक्स रेशो और सेक्स रेशो में फर्क है।
Child sex ratio, infant sex ratio और सेक्स रेशो तीनों में बहुत ज्यादा फर्क होता है, उस हिसाब से आप आंसर लगाएं, गलत ना हो आपका, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करेगा, है ना। क्वेश्चन समझो, साइंस का क्वेश्चन है, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे क्वेश्चन मुश्किल है, कुछ नहीं है इसमें। जब करंट कंडक्शन होता है उस समय कंडक्टर कैसा होता है, आप बताएं, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएं, फिर मैं इसका उदाहरण देता हूं, ठीक है, फिर मैं इसका उदाहरण देता हूं, पहले आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ, मुझे बताओ, ये जो मेरी वायर लगी हुई है प्लग से लगी हुई है, ऐसे तो प्लग से लगी है मेरे करंट लग जाए, रोज मैं करंट खा के ही पढ़ा हूं क्लास में ऐसे ऐसे, ठीक है, नहीं ना, क्यों? करंट कंडक्शन इसमें हो रहा है, करंट कंडक्शन इसमें हो रहा है, लेकिन ये खुद क्या है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। मैं इसी वायर का एग्जांपल ले रहा हूं कि भैया इसमें करंट कंडक्शन हो रहा है बट मेरे को करंट नहीं लग रहा, क्योंकि ये जो खुद है ना वायर, ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। यही कहूंगा ना, during the conduction of current the conductor become electrically neutral, नहीं तो कंडक्टर को ना पकड़ पाए हम, समझ रहे हो ठीक है क्या कहना चाहता हूं। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा कि कंडक्टर जो है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा, ठीक है, दिस इज द कंडक्टर, ठीक है, वायर जो है ना इसके अंदर जो ऊपर जो लगा हुआ है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। गलत होता है ये क्वेश्चन, बहुत सारे बच्चे ऐसे सवाल गलत करके आते हैं। अब खुद बताओ ईमानदारी से, आप जो इस समय सीख रहे हो ये आपको डिफिकल्ट लग रहा है या आसान लग रहा है? मतलब जो आप आप जो स्क्रीन पे क्वेश्चन देख रहे हो या आपको ऐसे लग रहे हैं कि हाँ हमें ये क्वेश्चन अगर हमने नहीं करे, अभी नहीं सीखे तो हमारे पेपर में गलत होंगे, ऐसा लग रहा है क्या? अगर हमने ये वाले क्वेश्चन अभी नहीं सीखे तो हमारे पेपर में जरूर गलत हो जाएंगे। जल्दी से कमेंट करना, क्या ऐसा है, क्या ऐसा है, जल्दी से बताएगा। ठीक ठाक है, एक एवरेज क्वेश्चन है, पता होना चाहिए, ये नहीं पता हुआ तो दिक्कत है, ठीक है, सीखो भाई थोड़ा बहुत, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। मास जुपिटर का, आप कह रहे हैं भाई दुनिया में सब पूरे पूरे ब्रह्मांड में सबसे बड़ा प्लेनेट अगर हम हमें जो पता है वो है कि भैया जुपिटर सबसे बड़ा है, है ना, जुपिटर सबसे बड़ा है। अब जुपिटर कितना बड़ा है ये सवाल है, सवाल ये है जुपिटर कितना बड़ा है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिए। इसका अगर फुल फ्लेज कंटेंट आज पढ़ना है फ्री ऑफ कॉस्ट तो 8 से लेके 10 बजे के बीच में पढ़ लेना इसी का कंटेंट, 8 से लेके 10 बजे के बीच में पढ़ लेना इसी का कंटेंट अगर पढ़ना हो। मेरे टेलीग्राम पे फ्री एक्सेस दूंगा मैं इस कंटेंट का लाइव, ठीक है, और तसल्ली से पढ़ेंगे। 1000 of the mass of the sun, जो सन है उसका वन थाउजेंड टाइम्स है ना, मतलब बेसिकली सन तो खैर बहुत बड़ा है, उसका कंपैरिजन अगर मैं करूं तो इसके साथ कर सकता हूं, सन के साथ कंपैरिजन किया जा सकता है, है ना, सन के साथ कंपैरिजन किया जा सकता है। चलिए एक और question, Jupiter is a failed star, ये एक फेल्ड स्टार है, ये स्टार बन सकता था लेकिन फेल हो गया, ठीक है, गैसेस फॉर्म में है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये नहीं करना, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। वैक्यूम पंप किसके द्वारा इन्वेंट किया गया, जल्दी से बताइए, who invented the vacuum pump, बताइएगा। टेलीग्राम चैनल कौन सा है, अमन सर wifistudy है, जिसमें कंटेंट आएगा अभी, मतलब लाइव क्लास का लिंक मिलेगा, ठीक है, फ्री लिंक मिलेगा, वो यहाँ ये है टेलीग्राम चैनल, ठीक है। आज जिसको भी Unacademy Subscription लेना और रात को लिंक भेज दूंगा, प्रॉपर लिंक होगा, डायरेक्ट डिस्काउंट मिलेंगे जितने हो सकते हैं, कॉइन्स के डिस्काउंट, जो जो मैक्सिमम डिस्काउंट हो सकता है सब डाल देंगे। बाकी अभी फ्री क्लास होगी, इसके बाद वो जरूरी है। वैक्यूम पंप किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था, तो भैया इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, ऑटो वॉन गैरिक इस क्वेश्चन का आंसर है। वैक्यूम पंप किसने इन्वेंट किया था, ठीक है, ऑटो वॉन गैरिक जो है इनके द्वारा वैक्यूम पंप जो है इन्वेंट किया गया था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, मुश्किल भी था थोड़ा सा, नहीं करना है क्वेश्चन, छोड़ेंगे कुछ क्वेश्चन, जो चीजें ऐसी है ना जो डिस्गाइज्ड है उनको नहीं करना, वो पेपर में अब नहीं आती, पहले आती थी। कह रहा है भाई ब्लू प्लेनेट कौन सा है, शायद सभी को पता हो, ब्लू प्लेनेट कौन सा है, रेड प्लेनेट कौन सा है, ग्रीन प्लेनेट कौन सा है, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करेंगे। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, देखो ब्लू प्लेनेट कौन सा है, ब्लू प्लेनेट ऑब्वियसली हमारा अर्थ है, और ये आपसे सवाल पूछा जाए, एक मैं सिंपल सा कारण कहता हूं, कहे कि भाई अर्थ नीला क्यों है, आपको बहुत सारे ऑप्शन दे दे, ठीक है, बहुत सारे ऑप्शन दे, आपके हिसाब से क्या आंसर सही होना चाहिए। अगर आपसे कोई एक आम इंसान, एक बुजुर्ग इंसान आपसे कहे बेटा बताओ हमारी पृथ्वी नीली क्यों है, आप क्या सरल जवाब क्या दोगे कि भैया किस वजह से पृथ्वी किस वजह से नीली है, ठीक है। बहुत सारे ऑप्शन आपको चार दे देता है ऐसे क्वेश्चन में, उसमें कहेगा सब कुछ दिखा देगा कि भाई आ, स्काई का कलर ये है, नीला है, ठीक है, समुद्र का कलर नीला है, ये ऐसे भी कहेगा ocean is blue that's why, ऐसे ऑप्शन देगा। सारे ऑप्शन हटा के बस क्वेश्चन का आंसर सिर्फ होगा, आंसर बस एक, because of water, सिर्फ इतना सही आंसर है, पानी की वजह से। पानी है तो अर्थ नीला दिखाई दे रहा है, बाकी और बहुत सारे ऐसे ऑप्शन देगा आपको पेपर में कि आपको लगेगा नहीं यार रीजन तो ये भी हो सकता है, ओशियन is blue इस वजह से भी हो सकता है, पानी का ही भाग है, बट एक्चुअल आंसर बस यही है कि भैया पानी प्रेजेंट है। फर्स्ट एशियन कंट्री जो कि मार्स के ऑर्बिट तक पहुंचा था, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, क्या आंसर होगा, और ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है।
और अगर आप इस सवाल का जवाब दे रहे हो गलत, फिर चढ़ेगा गुस्सा। देखते हैं कौन सही आंसर देता है और गलत कौन देता है। सही तो बहुत सारे देंगे। First Asian country to reach the, अब ये देखो मैं कुछ बच्चों के नाम भी लेना चाहूंगा, नाम क्या लेना चाहूंगा आप खुद समझ जाओगे, है ना। अरे भाई चाइना हमसे कितना भी तकनीक में आगे हो, चाइना हमसे कितना भी तकनीक में आगे हो, इंडिया से पहले नहीं पहुंच पाया मार्स में, ठीक है। सिंपल सी बात। मुझे लगा ही था कि बच्चे सोचेंगे चाइना इतना आगे है तो बहुत सारे बच्चे चाइना लगाएंगे, अभी भी लगा रहे हैं। इंडिया पहला एशियन कंट्री है जिसने मार्स का मिशन कंप्लीट किया था। आप सभी जानते हैं मार्स मार्स मिशन के बारे में, अचीवमेंट थी वो इंडिया की, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। इस क्वेश्चन चाइना ने तो अभी किया है, चाइना का जो मार्स मिशन सक्सेसफुल हुआ है ना, शायद वो अभी हुआ है, लेटेस्ट में उन्होंने सक्सेसफुल किया। इंडिया ने पता है कितने पहले खत्म कर दिया था ये फंडा, ठीक है। पलामू टाइगर रिजर्व कौन सी स्टेट में, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। पलामू टाइगर रिजर्व कौन से स्टेट में है? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर है पलामू टाइगर रिजर्व कौन सी स्टेट है? पलामू, झारखंड। चलिए ऐसे याद रखो, हमारे पास नौकरी ना ही थी, वो पल्ला झाड़ कर चली गई, अब हम आईपीएस हूं, है। ऐसा याद रख लो थोड़ा बहुत, वैसे होता नहीं है एक्चुअली, ठीक है। पढ़े नहीं होंगे तभी कुछ नहीं हो, सीधी बात, ठीक है। लेकिन याद रखो झारखंड है और ये पल्ला है, ठीक है, पढ़ लो, ये सच्चाई है, फिल्मों में नहीं एक्चुअली में भी हो जाता है, 99% केसेस में होता है, ठीक है, और सही है, होना भी चाहिए तुम जैसों के साथ। Which of the following river famous for changing its path? कौन सी ऐसी नदी है जो अपने रास्ते से भटक जाती है? मतलब कहने का तो मतलब यही है, रास्ता बदल देना, भटक जाना एक ही हुआ। अब बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, जल्दी से बताइएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है पहले आप ये बताइए, आंसर क्या है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से कमेंट करिएगा। बेटा अपना रा, अब रास्ता कौन भटका है, ठीक है। आंसर कोसी, कोसी किसका सोरो है, किसका दुख है, किसी का तो दुख है, बताइए किसका दुख है, जल्दी से बताइएगा। Kosi is the sorrow of what, कौन सी स्टेट का है ना, यही तो दुख है कि रास्ता भटक जाती है।
है ना, ना भटके तो सीधी जाए तो अच्छा रहेगा। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सोरो ऑफ बिहार। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, Damodar is shore of West Bengal, है ना, ये सब क्वेश्चन आते हैं, बेसिक क्वेश्चन वैसे, ठीक है। रोहर ऑफ इंडिया कहते हैं, और भी बहुत सवाल बन सकते हैं, दामोदर के ऊपर बन जाता है सवाल, है ना, इसका रोहर ऑफ इंडिया नॉल। बताइए which star is nearest to the earth, अर्थ के सबसे पास कौन सा तारा, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन। अच्छा एक बारी सारे ईमानदारी से बताना, आप चाहे मुझसे पहली बार पढ़ रहे हो या आगे पहले पढ़ते रहे हो, कौन कौन सा बच्चा अभी इस लेवल के क्वेश्चन आठ से लेके दस बजे तक करने वाला है, Unacademy पे होगा, और मैं ये बता रहा हूं फ्री होगा, ठीक है, कोई चार्ज नहीं है, it's damn free for everyone and बहुत मेहनत से कंटेंट बनाया गया, इसको मैं आज ही पूरा करना चाहता हूं, ठीक है ना। कंटेंट की कमी नहीं है, जीके सच में सागर है, उस सागर में रोज गोते लगाएंगे तब जाके ही सीख पाएंगे तैरना कैसे, ठीक है, ये जरूरी है। यस है ना, अच्छे से पढ़ना, अभी कोई जल्दबाजी नहीं है। क्लास आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, फ्री होगी, मेरा कोड लगा लेना, LIVEAMAN एंट्री फ्री है, ठीक है, मजा आएगा पढ़ने में आपको, मैं अश्योरिटी दे रहा हूं, ये कंटेंट कवर करेंगे। अब इसका क्या है, इसका आंसर किसी ने, मैंने देखा नहीं आंसर, सभी ने पोलो स्टार लगा दिया। अब तुम्हें यही नहीं पता तुम्हारा सूरज तुमसे तुम्हारे सबसे पास है, सूरज तुम्हारा सबसे पास है तुम्हारे, और तुम्हें यही नहीं पता। बेटा कोई कहना कि भैया फर्स्ट कौन सा है तो आपने सन लगा दिया, मैं कहूं सेकंड कौन सा है, मुझे बताइए दूसरे नंबर पे कौन सा पास है अर्थ के, दूसरे नंबर पे कौन सा स्टार है जो अर्थ के पास है, सन पहले नंबर पे है, दूसरे नंबर पे सवाल आए तब क्या आंसर लगाओगे, आंसर क्या है जल्दी से बताइए। क्लासेस चलेंगी सुबह नौ शाम को सात, Unacademy क्लासेस जरूरी हैं इसलिए कराई जा रही हैं। आंसर है इस क्वेश्चन का दूसरे नंबर पे गएगा तो भाई ध्यान रखना प्रोक्सिमा, क्या Proxima Centauri, Proxima Centauri answer लगाना। ये क्वेश्चन नंबर याद रखना, आप मुझे कमेंट बॉक्स पे Unacademy क्लास के उसमें कमेंट बॉक्स पे बताओगे मैंने क्वेश्चन नंबर जानबूझ के लिख रहा हूं, या आपको याद रखना, मेरे को याद नहीं रहता भाई, ठीक है, सिंपल सी बात। जब Unacademy क्लास स्टार्ट करेंगे तो उसमें क्वेश्चन नंबर तुरंत बताना, ढूंढने ना पड़े मुझे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, सॉल्ट लेक स्टेडियम का दूसरा नाम क्या है? वैसे सॉल्ट लेक स्टेडियम है कहां पे ये बताओ पहले, where is Salt Lake Stadium, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। एक बच्चा कह रहा है सर तीसरे नंबर पे बताओ कौन है, चौथे बता दो बेटा, पांचवें पे भी। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जैसे सॉल्ट लेक स्टेडियम है कोलकाता में, पहली बात तो ये, इसका दूसरा नाम क्या है ये बताइए, what is the another name of Salt Lake Stadium, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, what is the another name of Salt Lake Stadium.
चलें तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सोल्ट लेक स्टेडियम का दूसरा नाम क्या है? युवा भारती स्टेडियम इस क्वेश्चन का आंसर है, युवा भारती स्टेडियम इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। युवा है और भारती है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। ये मैंने ना क्वेश्चन आपको ट्रॉफी वाला कराया था, मैंने एक दिन आपको ये ट्रॉफी वाला क्वेश्चन कराया था, फर्स्ट टेस्ट कैप्टन, मैंने ये भी करा रखा है first test cricketer of India, वो अलग है, और यहां पे कह रहा फर्स्ट टेस्ट कैप्टन जिन्होंने टेस्ट टीम के कैप्टन के रूप में सर्व किया था, और इनके नाम पे बहुत बड़ी ट्रॉफी भी होती है, मैच भी होते हैं। आंसर क्या है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से कमेंट करिएगा। तो दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भाई ये है सीके नायडू जी, ठीक है, सीके नायडू जी हैं सबसे पहले टेस्ट क्रिकेट कैप्टन। चलिए एक और क्वेश्चन इंडिया की तरफ से, इसमें से कौन सी ट्रॉफी गोल्ड से हॉकी से संबंधित नहीं है? अब जैसे ये कह रहा है भाई देखो, एक तो हमारा गोल्ड वाला समझ आता है, ठीक है, हमारा चीट कोड है, गोल्ड वाला समझ आता है। उसके बाद फंसता है गुरमीत जी और नारंग जी फंसते हैं। लेकिन वैसे थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, फंसने वाला क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन दिमाग खराब कर देते हैं पेपर में। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइए, ट्राई करिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कौन सी ट्रॉफी हॉकी से संबंधित नहीं है? अगर आपने नारंग, जो नारंग थे बहुत फेमस खिलाड़ी थे, किस खेल से संबंधित है, अगर आपने सुना हो तो आपको क्वेश्चन आसान लगेगा, ठीक है। ये मे बी वाला आंसर नहीं चाहिए, ये क्लियर कट आंसर है कि इसमें से कौन सी हॉकी से संबंधित है। गुरमीत पंजाबी, पंजाब के खिलाड़ी, पंजाब के खिलाड़ी हॉकी में सबसे ज्यादा है, बहुत अच्छा खेलते हैं पंजाब के खिलाड़ी हॉकी, ठीक है, हरियाणा, पंजाब, ये सब, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का नारंग कप। नारंग कप जो है हॉकी से संबंधित नहीं है, इट्स रिलेटेड टू शूटिंग, ठीक है, ध्यान रखना। गगन रानक, गगन नारंग बहुत फेमस नाम था किसी समय में ना, अभी भी फेमस ही है। वैसे क्वेश्चन जो हम कर रहे हैं तो फेमस ही रहे होंगे। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अभी नेशनल हॉकी टूर्नामेंट हुआ था, कौन सी स्टेट जीती थी? करंट अफेयर मैं पूछना चाहूंगा, नेशनल हॉकी टूर्नामेंट 2022 कौन सी स्टेट ने जीता, जल्दी से बताइए। करंट अफेयर लेवल देखो, मैं करंट अफेयर भी करा दूंगा, अभी 8 से 10 करा रहा हूं ना, तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको करंट अफेयर भी कवर कराया जाए 8 से 10 में। ये क्वेश्चन तो चलेंगे ही, साथ के साथ करंट अफेयर भी चलेगा। <clears throat> आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर नेशनल हॉकी टूर्नामेंट 2022 कौन सी स्टेट ने जीता? तो याद रखिएगा हरियाणा ने जीता है। किसने जीता है? हरियाणा ने जीता। क्वेश्चन है बहुत महत्वपूर्ण, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। अब आप ये सुन लो, ये जैसे क्वेश्चन खत्म किया 43 पे आए, और इस प्लेलिस्ट में, इस पीडीएफ में क्वेश्चन कितने हैं? 200। कितने हैं? 200 क्वेश्चन है एग्जैक्ट।
43 से लेके 200 तक हमें Unacademy की क्लास में जाना है और ये ही पीडीएफ चलेगी, चाहे दो घंटे लग जाए अपने को, चाहे हमारा ये तीन घंटे में खत्म हो। मेरे ख्याल से दो घंटे से पहले खत्म होना चाहिए, जितना हम स्पीड में पढ़ने वाले हैं। Unacademy में थोड़ा स्पीड बढ़ा देते हैं हम, तो ध्यान रखना पांच मिनट में या दस मिनट में क्लास स्टार्ट हो जाएगी। पटियाला इस क्वेश्चन का आंसर है। यहाँ पे स्पोर्ट्स के खिलाड़ियों की ट्रेनिंग होती है, जो कोच वोच होते हैं ना उनकी। बड़ी लंबी पीडीएफ है ये। ओ भाई मैं हर बार ही कहां से ले आता हूं इतना क्वेश्चन। ये 500 क्वेश्चन वाली पीडीएफ है खैर, ठीक है, लेकिन इसी पीडीएफ में हमें पहले के 200 क्वेश्चन करने हैं जो इस लेवल के क्वेश्चन हैं, ठीक है। अब ये समझ लो मैंने कंटेंट ना दिल खोल के बना रहा हूं आजकल, खैर। अच्छा, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो। इस Telegram channel Aman sir wifistudy पे मैं आपको क्लास का लिंक दे रहा हूं, लाइव अमन कोड से एक्सेस करो, एक अच्छे लेवल पे पढ़ के देखो Unacademy की फ्री क्लास में मैं फ्री पढ़ाऊंगा। Telegram channel Aman sir wifistudy है, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड है, उसमें जुड़ना है और क्लास बिल्कुल फ्री है और पांच मिनट बाद स्टार्ट भी हो जाएगी, ठीक है। ज्यादा लंबे समय नहीं रखेंगे, पांच मिनट में स्टार्ट हो जाएगी क्लास, सारे जुड़ जाओ। लिंक भेज रहा हूं मैं, 8 पीएम के नाम से होगा, जो लिंक होगा ना वो 8 पीएम के नाम से होगा, ठीक है। फुल मैराथन है, 8 पीएम के नाम से होगा, फुल मैराथन रखिए। चलो मैंने भेज दिया है 8 पीएम के नाम से फुल मैराथन, ठीक है। पहुंचो सारे के सारे। टेलीग्राम चैनल सर्च करो अमन सर wifistudy, इस लेवल पे पढ़ना है, फ्री क्लास लेनी है तो टेलीग्राम पे आओ, स्टार्ट करते हैं, दो घंटे पढ़ेंगे, महत्वपूर्ण सवाल है सारे, ठीक है। चलिए तो धन्यवाद, सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं आपको बता रहा हूं क्वेश्चन बहुत बनेंगे इस इस लेवल पे अगर।